Hello friends, welcome to my channel. और दोस्तों आज मैं बात करूंगा एक्सटर्नल और internal pull up और pull down resistance. तो जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया है अपनी लास्ट वीडियो में कि पुल अप resistance क्या होते हैं और इनको कैसे सेलेक्ट करते हैं, क्या इनका यूज होता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि एक्सटर्नल भी पुल अप लगाए जाते हैं और internal अगर पुल अप है किसी आईसी चिप में तो फिर आपको external pull up लगाने की जरूरत नहीं है। आपको वहां जरूरत पड़ सकती है अगर आपका सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में डिस्टेंस ज़्यादा है, पाथ ज़्यादा है, तो वहां पर सिग्नल ड्रॉप हो सकता है, वहां पर आप लगा सकते हो। अगर आपका सिग्नल पाथ लो है, एक ही पीसीबी की बात है, कोई चार पाँच इंच तक आप का सिग्नल ट्रैवल करता है, तो उसमें आपको लगाने की जरूरत नहीं है। और जिस पिन पे भी मोस्टली आपको जो pull up pull down resistance लगाने की जरूरत पड़ती है, जैसे कि कोई जीपीआईओ हो गया या कोई कम्युनिकेशन पिन होगी या कोई पावर चिप होती है जैसे डीसी डीसी कन्वर्टर, उसमें एनेबल पिन होती है या शटडाउन पिन होती है या रिसेट पिन होती है, उन पे मोस्टली पुल अप या pull down mostly pull up लगाने की जरूरत होती है। लेकिन कुछ आईसी जो होती है उसमें इंटरनली आपको पुल अप या pull down resistance मिला होता है, तो आपको फिर अगर इंटरनली है तो उसमें लगाने की जरूरत नहीं है, एक्सटर्नली लगाने की जरूरत नहीं है अगर आपका डिस्टेंस लो है। और internal जो पुल अप होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। पहला फिक्स्ड वैल्यू का होता है और दूसरा जो होता है वो प्रोग्रामेबल वैल्यू का होता है। फिक्स्ड वैल्यू का मतलब उसमें एक ही वैल्यू फिक्स रहती है, टेन के हंड्रेड के जो भी है लगा हुआ अंदर, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। और प्रोग्रामेबल का मतलब क्या होता है, उसमें आप प्रोग्राम करके उसकी वैल्यू के स्टेप होते हैं, जैसे कि फाइव के, टेन के या फोर के सेवन, आप उसकी वैल्यू चेंज कर सकते हो। तो ये होता है प्रोग्रामेबल। तो प्रोग्रामेबल जो होता है मोस्टली आपको प्रोसेसर कंट्रोलर वगैरह में या एफ जी ए में, एफ पी जी ए में मिलता है या एस ओ सी में। बाकी अगर सेंसर चिप या पावर चिप होती है उसमें आपको प्रोग्रामेबल मोस्टली कम ही मिलते हैं, उसमें फिक्स्ड होते हैं। और जैसे कि ये पुल अप resistance है और ये pull down है, और ये आ, मेरी कोई भी डेटा लाइन पिन हो सकती है, enable, shut down, G P I O जो भी है। तो ऐसे अगर मेरा इस वीडियो के माध्यम से यही आपको बताने का मतलब था, क्योंकि बहुत लोग मैंने देखा है कि वो मिस आउट कर देते हैं और एक्सटर्नली पुल अप या pull down लगा देते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता, वे डाटा शीट को ठीक तरह देखते नहीं है कि उसमें internal भी होता है किसी किसी में, कभी सभी में नहीं बोल रहा मैं, लेकिन कुछ मोस्टली डाटा शीट जो आप कंपोनेंट चिप्स वगैरह जो आ रही है उसमें अगर internal pull up pull down की वो ज़रूरत होती है तो वे इंटरनली दे रहे हैं आजकल उसमें। तो आप उसमें ये पता कर सकते हैं कि इंटरनली है या नहीं है। अगर इंटरनली है तो आपको आउटर लगाने की जरूरत नहीं है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ आया होगा, और और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिए। Thank you, जय हिंद।